अब हम देखेंगे ऐसे क्रांतिकारी के बारे में जो अंग्रेजी सल्तनत या रियासती राजाओं के कोपभाजन बनकर कभी जेल नहीं गए, नहीं उन्हें यातनाओं के दौर से गुजरना पड़ा, जो एक सामान्य विद्रोही देशभक्त की तरह अपना जीवन गुजारते हैं और जिन्होंने नहीं कभी ओजस्वी भाषण दिए, फिर भी उन्होंने rajasthan के अंदर जो क्रांतिकारी भूमिका है उस भूमिका को तैयार करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और उनकी गिनती अग्रणीय व्यक्तियों के अंदर की जाती है जिन्होंने rajasthan के अंदर जो क्रांतिकारी गतिविधियां हैं उनको संगठित किया। तो, तो हाँ, हम पढ़ रहे हैं दामोदर दास राठी के बारे में, जिनका जन्म 1882 में हुआ और मृत्यु हुई थी 2 जनवरी 1918 को। अब हम देखेंगे इनके व्यक्तित्व के बारे में। हालांकि ये कहाँ से संबंधित थे? ब्यावर से। तो इतना सब कहने के बाद में स्पष्ट हो जाएगा कि इनका काम था सक्रिय क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग नहीं लेना, बल्कि पीछे पृष्ठभूमि से कार्य करते हुए क्रांतिकारियों की क्या करना था, मदद करना था। तो ये सारा काम करते थे। इनके इन्हीं विचारों से, इनकी इसी देशभक्ति और दृष्टि के कारण ये उग्र क्रांतिकारियों, श्रेष्ठ पुरुषों और अन्य देशभक्तों और विचारकों को अपने जो व्यवसाय के माध्यम से ये कहाँ पर लेकर आए, इनको ब्यावर ले आए, यानी rajasthan के अंदर ला करके बसा दिया। जो कृष्णा मिल के ये बाद में जो इनके जिसमें ये कार्य करते थे उनसे संबंधित रहते हुए इन्होंने उस समय के महत्वपूर्ण क्रांतिकारी और विचारक श्यामजी कृष्ण वर्मा को अपने साथ जोड़ा था और श्यामजी कृष्ण वर्मा को ही इसके लिए श्रेय जाता है कि वो दामोदर दास राठी को क्रांति के पथ पर लेकर के आए थे। तो अब देखते हैं इसमें rajasthan के अग्रणी स्वतंत्रता प्रेमियों में इनका क्या लिया जाता है, नाम लिया जाता है। ये उद्योगपति थे, लेकिन उद्योगपति कौन सी, जो कृष्णा मिल चलाया करते थे, और साथ में राव गोपाल सिंह और अरविंद घोष को संपर्क में भी रहे थे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनको क्रांतिकारी मार्ग पर जो लाने का मुख्य श्रेय है वो श्रेय किसको है, श्यामजी कृष्ण वर्मा को जाता है। इसके अलावा इनके विचारों और कार्यों के कारण जो बाल गंगाधर तिलक जैसे लोग भी इनसे क्या हुए, जुड़े। और जो अरविंद घोष है इनका भी संपर्क रहा, वो खुद यहाँ पर इनसे मिलने के लिए ब्यावर आए थे। और राव गोपाल सिंह खरवा ने जब वो रास बिहारी बोस ने 21 फरवरी 1915 को संपूर्ण भारत के अंदर क्रांति छेड़ने का निश्चय किया था, तो इसके लिए rajasthan के अंदर जो काम सौंपा गया था वो इन्हीं राव गोपाल सिंह को सौंपा गया था। तो राव गोपाल सिंह ने यहाँ पर क्या किया था, अस्त्र शस्त्र जो एकत्रित किए थे उनके लिए सारी धन की व्यवस्था है वो दामोदर दास राठी ने की थी। यानी धन के माध्यम से इन्होंने क्रांतिकारी जो गतिविधियां हैं उनको संगठित करने का इन्होंने कार्य किया था। इसके अलावा इन्होंने ब्यावर, ब्यावर कहाँ पर, अजमेर के अंदर आर्य समाज और होम रूल जो आंदोलन हुए थे उनकी भी क्या की शाखाएं खोली। आपको कमेंट बॉक्स में बताना होम रूल आंदोलन कब चलाया गया। और ये तिलक, तिलक की उग्र नीति के भी प्रबल संपर्क थे। इसी कारण बाल गंगाधर तिलक के साथ में इनकी वैचारिक जो निकटता के कारण ये ब्यावर समवे इन दामोदर दास राठी से मिलने के लिए आए। और गांधी जी भी जब इस क्षेत्र में आए तब वो भी इनसे मिलने के लिए आए। लेकिन ऐसे क्रांतिकारियों की थोड़ी छोटी सी उम्र में इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। अगर ये लंबे समय तक जीते तो कहा जाता है कि गांधी जी को साबरमती आश्रम से ये ब्यावर ले आते, यानी जो स्थान वर्धा और साबरमती आश्रम का है वही स्थान अब rajasthan और ब्यावर का होता। अगला हमारा व्यक्तित्व है स्वामी गोपाल दास जी, जिनका समय है 1882 से 1939। ये भी इस क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हुए, जिनका भी क्रांतिकारी गतिविधियों के अंदर हम कह सकते हैं अविस्मरणीय योगदान रहा है। ये चुरू तत्कालीन बीकानेर जो रियासत है उस रियासत से संबंधित थे। कठिन और जो कष्टपूर्ण जो इनकी संघर्ष है, इनका जीवन काल है, उससे जीते हुए इन्होंने अपने जीवन को क्या कर लिया था, तराश लिया था। और जन सेवा के लिए और लोगों को कल्याण के लिए हमेशा ये तत्पर रहा करते थे। इनकी इसी, जो कार्यों के कारण ये इतने वहाँ के क्षेत्र में आदरणीय हो गए थे कि कई लोग तो उन्हें अपना भगवान भी समझने लग गए थे। जब उस क्षेत्र में फैली महामारी के समय उन्होंने लोगों की बढ़ चढ़ करके क्या की थी, मदद की थी। इन्हें बीकानेर क्षेत्र के शुरू क्षेत्र में स्वतंत्रता की अलग जगह, देखो इसमें विशेषकर बीकानेर का शुरू क्षेत्र ही नहीं, संपूर्ण बीकानेर राज्य और आस पड़ोस के जो क्षेत्र है उसमें भी अलग जगाने का श्रेय इन्हें ही जाया जाता है। इन्होंने हितकारिणी सभा की स्थापना, हितकारिणी सभा की स्थापना कब की थी, विक्रम संवत 1964 यानी 1907 ईस्वी के अंदर अशिक्षा और कुरीतियाँ जैसी, जो बुराइयाँ हैं, इन बुराइयों को ख़त्म करने के लिए इन्होंने जो हितकारिणी सभा है, जिसका पूरा नाम है सर्वहितकारिणी सभा, इस सर्वहितकारिणी सभा की इन्होंने स्थापना की थी। इसके साथ साथ इन्होंने शिक्षा की प्रगति के लिए भी कार्य किए। इसके लिए इन्होंने महिलाओं और बालिकाओं की शिक्षा के लिए जो पुत्री पाठशालाएं स्थापित की। और इसके अलावा इन्होंने जो अछूत वर्ग था, जिससे हम कह सकते हैं हरिजन जो आज कहते हैं, लेकिन उस समय हरिजन नाम नहीं दिया गया था। तब के समय में इन्हें अछूतों के लिए कबीर पाठशालाओं की स्थापना की थी। यानी ये इस मामले में उस समय गांधी जी से भी आगे थे। गांधी जी ने संभवतः इन्हीं से प्रेरणा ली होगी। यानी गांधी जी तब तक ऐसा कोई कार्य नहीं किया था, इतना महत्वपूर्ण व्यक्तित्व नहीं हुए थे, तब तक इन्होंने अछूतों की शिक्षा के लिए कबीर पाठशाला की इन्होंने स्थापना करवाई थी। इसके अलावा और भी जैसे महिला आश्रम है, विधवा महिलाओं के लिए इन्होंने काम किए और साथ में उनके लिए जो रो, रोजगार की भी इन्होंने क्या की थी, व्यवस्था की थी, उन्हें छात्रवृत्तियाँ भी प्रदान की थी। अब टर्निंग पॉइंट क्या होता, दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो कब हुआ था, 1931 के अंदर, सितंबर 1931 के अंदर जब दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन के अंदर आयोजित किया जा रहा था, इसमें भाग लेने के लिए बीकानेर के जो महाराजा थे, इस समय कौन थे, गंगा सिंह, वो वहाँ भाग लेने गए हुए थे। तो उनके विरुद्ध अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के कार्यकर्ता थे, जिसमें चंदनमल बहड़ा और उनके साथी लोग थे। उन्होंने क्या किए थे, वहाँ पर्चे बांटे थे। पर्चे कैसे, बीकानेर एक दिग्दर्शन नामक इन्होंने एक वहाँ पर्चा बांटा था, जिसमें बीकानेर के जो महाराजा गंगा सिंह हैं उनके काले कारनामों का खुलासा था। तो इस, इस कारण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बीकानेर के महाराजा का क्या हुआ, अपमान हुआ। तो महाराजा वहाँ से चुपचाप कहाँ लौट आए गए, स्वदेश। स्वदेश आकर के उन्होंने सभी जो सार्वजनिक नेताओं को बिना मुकदमा चलाए ही बंदी बना लिया। उसमें चंदनमल बहड़, सत्यनारायण और गोपाल, जो स्वामी गोपाल दास है, ये भी उसके अंदर शामिल है। इसके लिए 1932 के अंदर बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह यहाँ पर एक काला कानून बना करके इन लोगों को बिना मुकदमा चलाए क्या डाल दिया, जेल के अंदर डाल दिया था। जिसके बाद में बहुत ही बहुत यानी लगभग कह सकते हैं काफ़ी समय बाद में उनको लगभग ढाई साल की, ढाई तीन साल की इनको सज़ा सुनाई गई थी और बाद में जाकर के इनको यहाँ से निर्वाचित कर दिया। और अंतिम समय इन्होंने कहाँ पर व्यतीत किया था, ऋषिकेश के अंदर इन्होंने व्यतीत किया था और वहीं पर बाद में जाकर के इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई थी। तो ऐसे महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे जिनके कारण संपूर्ण बीकानेर और उसके आस पड़ोस के जो क्षेत्र थे उस क्षेत्र के अंदर क्या आई थी, क्रांतिकारी जो गतिविधियां हैं या लोगों के अंदर कह सकते हो जन जागृति है, उस जन जागृति का जो बीजारोपण इन्होंने किया था। और समाज सेवा में तो कह दो इनके बराबर कोई नहीं कह सकते। यहाँ के अकाल के समय कहो या और अन्य कई विपत्ति के समय, चिकित्सा के क्षेत्र में कहो या गोवंश की वृद्धि के क्षेत्र में कहो, तो इन सभी क्षेत्रों में उन्होंने उल्लेखनीय जो मानवीय सेवा है उसका जीवंत प्रतीक ये बन चुके थे, जिसकी मिसाल वर्तमान समय के अंदर मिलना बड़ी दुर्लभ है। इसी कारण ये जनता जनार्दन की अंत समय तक क्या करते रहे, सेवा करते रहे।